हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि सिलेबस आपका चेंज हुआ है। CBSE Board का जो नोटिफिकेशन आया है, सीबीएसई ऑफिशियल वेबसाइट पे जो नोटिफिकेशन आया है, उसमें 11th और 12th का जो सिलेबस है बायोलॉजी की मैं बात करूँगा, उसमें चेंजेस आए हैं, ठीक है। जो कोविड नाइन्टीन की जो सिचुएशन है उसके वजह से सिलेबस को रिड्यूस किया गया है। अब सिलेबस रिड्यूस कैसे हुआ है और उसका क्या इम्पैक्ट पड़, पड़ने वाला है आपकी पढ़ाई पे, और सारी बातें इस वीडियो में आपको बताऊँगा। तो इस वीडियो को पूरा ढंग से आप ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। देखो, सिलेबस जो चेंज हुआ है उसका तीन जगह पे इम्पैक्ट मैं बताऊँगा, 11th क्लास पे, 12th क्लास पे और नीट पे, ठीक है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ नीट के बच्चों की। नीट एस्पिरेंट जो हैं उनके लिए सिलेबस जो रिड्यूस हुआ है उससे कोई उनको दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। मतलब उनको उतना ही मेहनत करना है जितनी पहले वो कर रहे थे, ठीक है। मतलब क्योंकि देखो क्या होता है, हमारे टाइम के टाइम पे सिलेबस बहुत एलिब्रेट हुआ करता था, फिर धीरे धीरे बहुत रिड्यूस करते गए सिलेबस को। आज का जो सिलेबस है और उस टाइम का जो अगर आप एनसीईआरटी देखेंगे बायोलॉजी की, तो बहुत ज़्यादा डेप्थ में थी वो, ठीक है। तो अगर 11th 12th में बच्चा डेप्थ में पढ़ता है तो उसको ईजी होता है नीट नीट में, ठीक है। लेकिन यहाँ पे 11th 12th को बहुत सिंपल कर दिया गया है, तो फिर नीट में जाके प्रॉब्लम आती है, क्योंकि नीट का सिलेबस सिंपल नहीं है, ठीक है। नीट का सिलेबस पूरा एलिब्रेट है, पूरा आ, मतलब सारे टॉपिक्स उसमें इन्वॉल्व हैं, ठीक है। तो जो नीट एस्पिरेंट हैं उनको तो पूरा ही पढ़ना है, आप अपने लेवल पे पढ़ सकते हैं, मेरे वीडियोस भी आप अच्छे से देख सकते हैं, कोई भी चीज़ आप स्किप मत कीजिए, पूरा अच्छे से देखिए। साथ में एमसीक्यूज वगैरह जो एमसीक्यू क्वेश्चंस रहते हैं वो आप चाहे तो ट्रूमैन से या फिर biology MTG at finger tip book आती है एमटीजी पब्लिकेशन की, मुझे वो ज़्यादा बेटर लगती है, तो उससे आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हुई नीट के बच्चों की बात। नीट के बच्चों के लिए कोई सहूलियत नहीं है, पूरा पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, कोई भी चीज आपको स्किप नहीं करनी है, क्योंकि नीट का सिलेबस में कोई परिवर्तन नहीं आया है, नीट का सिलेबस वही है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ 12th के जो बच्चे हैं उनके सिलेबस में क्या चेंज आया है। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि 12th का जो सिलेबस था बायो का, वो 100 मार्क्स दो तरीके से डिवीजन होता है उसका, ठीक है। एक तो 70 मार्क्स का आपका थ्योरी होता है और 30 मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है, ठीक है। सबसे पहले बात करूँ अगर प्रैक्टिकल के 30 मार्क्स की 12th क्लास स्टूडेंट की, तो 30 मार्क्स का जो प्रैक्टिकल होता है उसमें आपके जो नंबर हैं, मतलब जो आपके मार्किंग स्कीम है, जैसे 5 मार्क्स वाइवा के हो गए, 5 मार्क्स कॉपी के हो गए, या 10 मार्क्स मेजर एक्सपेरिमेंट के हो गए, स्पॉटिंग के कुछ मार्क्स हो गए, तो जो स्कीम थी CBSE की मार्किंग की वो सेम है, उसमें कोई चेंज इन्होंने नहीं किया है, ठीक है। लेकिन आ, उसको रिड्यूस जरूर किया है प्रैक्टिकल के सिलेबस को, ठीक है। समझ पा रहे हैं मेरी बात आप? जैसे पहले 5 एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट थे मान लीजिए मेजर एक्सपेरिमेंट में, तो उसको 3 कर दिया गया है, ठीक है। मान लीजिए स्पॉटिंग में 4 एक्सपेरिमेंट थे तो उसको स्पॉटिंग में चार पाँच चीज़ें थी तो उसको तीन कर दिया गया है या कम कर दिया गया है, ठीक है? तो रिड्यूस कर दिया गया है, लेकिन जो स्कीम है मार्किंग की वो एग्जैक्ट वही है तो हमें सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ाई करनी है। मैं हमेशा कहता हूँ बच्चों, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पढ़ाई करनी है, क्योंकि खुद को खुश करने के लिए नहीं पढ़ना है, नंबर भी आने चाहिए, ठीक है? तो इसलिए इंपॉर्टेंट है कि सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ना है, ठीक है? तो सिलेबस वैसे तो मैंने कम्युनिटी सेक्शन में लिंक दिया है, वहाँ से आप इजीली उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसी के अकॉर्डिंग आपको पढ़ाई करनी है, भले 11th क्लास स्टूडेंट हो या ट्वेल्थ क्लास स्टूडेंट हो, ठीक है? ट्वेल्थ क्लास की बात कर रहे हैं अभी फ़िलहाल अपन। ट्वेल्थ क्लास में आपका प्रैक्टिकल वाला पोर्शन इस तरीके से। अब जो सेवेंटी मार्क्स होते हैं वो होते हैं थ्योरी के, और थ्योरी में आपके पहले सिक्सटीन चैप्टर थे पिछले साल तक, सोलह चैप्टर थे आपके, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया है, सोलह में से पाँच चैप्टर हटा दिए, सीधे सीधे हटा दिए, मतलब वो तो आपको छूना ही नहीं है, आप मेरे वीडियोस में मत देखना उनको, एनसीईआरटी में मत पढ़ना, ठीक है। बाकी के ग्यारह चैप्टर आपको पढ़ना है, नीट वालों को सब पढ़ना है, पहले बता चुका हूँ, ठीक है। अब ये जो 11 चैप्टर्स हैं वो आपको पढ़ना है बोर्ड के लिए, बाकी फिर बोर्ड के बाद या आपको जब टाइम मिल जाए तो आप बाकी के बचे हुए चैप्टर्स भी पढ़ लीजिएगा वीडियोस से या अपने थ्रू कैसे भी, जैसे आपको सहूलियत लगे। अब मैं बताता हूँ कि कौन कौन से चैप्टर इन्होंने कंप्लीटली हटाए हैं, पहले वो बता देता हूँ, ठीक है। यूनिट वन में से रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म जो फ़र्स्ट चैप्टर है जो बहुत बेसिक था वो इन्होंने हटा दिया, उसमें कुछ भी ऐसा खास नहीं था, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पे क्वेश्चन आता था वो इन्होंने कंप्लीटली हटा दिया, तो वो नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। सेकंड जो यूनिट था जेनेटिक्स वाला, उसमें इन्होंने चैप्टर नंबर थ्री यानी कि इवोल्यूशन हटा दिया है, ठीक है। तो इवोल्यूशन आपको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है कहीं से भी, रेफरेंस बुक से, टेक्स्ट बुक से, कहीं से भी नहीं पढ़ना है, ठीक है। डिजीज वाला जो यूनिट है उसमें फ़र्स्ट चैप्टर है ह्यूमन हेल्थ वाला है, उसके बाद माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर है। इसके अलावा बीच वाला जो चैप्टर था strategies for enhancement in food production, वो इन्होंने हटा दिया, तो वो बिल्कुल टच भी नहीं करना है आपको बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है। इसके बाद जो बायोटेक्नोलॉजी वाला है उसमें से इन्होंने कुछ भी चेंज नहीं किया है, 11th और twelfth chapter as it is है आपका, ठीक है। प्रिंसिपल जो थे बायोटेक्नोलॉजी के और एप्लीकेशन जो थे वो एज इट इज है। चैप्टर जो आपका 14 है यानी कि जो फिफ्थ यूनिट है, लास्ट यूनिट है आपका इकोलॉजी, उसमें से चैप्टर नंबर 14 इकोसिस्टम इन्होंने हटा दिया। ये इन्होंने मेरे हिसाब से ठीक नहीं है क्योंकि इकोसिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट था। इसके अलावा इन्होंने जो एनवायरमेंटल इश्यूज हैं जो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था उसमें इश्यूज वगैरह बताए गए हैं कि कौन सा एक्ट कब बनाया गया था, वाटर एक्ट कब बनाया, रिवर एक्ट कब बनाया या पॉल्यूशन एक्ट कब बनाया, एयर एक्ट कब बनाया, ये सब उसमें था, तो वो इन्होंने हटा दिया, ठीक है। तो इकोलॉजी चैप्टर, इकोलॉजी यूनिट में से दो चैप्टर हटाए, इसके अलावा डिजीज में से एक चैप्टर हटाया गया, जेनेटिक्स में से एक चैप्टर और फर्स्ट यूनिट रिप्रोडक्शन में से एक चैप्टर, तो टोटल फाइव चैप्टर हटा दिए गए। सिक्सटीन में से फाइव गए तो इलेवन चैप्टर आपके बचते हैं, इलेवन अच्छे से पढ़ना है।
अब ये जो इलेवन चैप्टर है, क्या ये भी बिल्कुल सेम एज it is वैसे ही है जैसे पहले थे? नहीं, इनको भी रिड्यूस कर दिया गया है, ठीक है। तो इनमें से भी कुछ कुछ टॉपिक हटा दिए गए, जैसे मान लीजिए किसी चैप्टर में दस टॉपिक थे तो उसमें से आठ कर दिए गए हैं, ठीक है। तो वो आप जब सिलेबस देखेंगे, आप कम्युनिटी सेक्शन में मैंने लिंक दिया, उसको डाउनलोड कर लीजिए। जब आप सिलेबस देखेंगे तो आपको पता पड़ जाएगा। तो एग्जैक्ट वैसे ही पढ़ना है, ठीक है। तो ट्वेल्थ के तो मैं सिलेबस कंप्लीट कर चुका हूँ, तो वो आप वहाँ से देखते रहिए आराम से। कुछ एक चैप्टर्स रह रहे हैं, वो जल्दी कर दूँगा मैं। तो इस तरीके से ट्वेल्थ क्लास स्टूडेंट के लिए। अब अपन बात करते हैं 11th क्लास बच्चों की। 11th क्लास में टोटल 22 चैप्टर्स थे आपके पहले। 22 में से इन्होंने 4 चैप्टर हटाए हैं, यानी कि 18 चैप्टर अभी भी एज इट इज हैं, ठीक है। अब 18 चैप्टर में से इन्होंने कौन कौन से हटाए हैं? चैप्टर यूनिट जो वन है उसमें से कुछ भी इन्होंने नहीं हटाया, चारों चैप्टर एज इट इज हैं। यूनिट टू जो था उसमें से इन्होंने मॉर्फोलॉजी को नहीं हटाया और जो टिश्यू वाला पार्ट है उसको भी नहीं हटाया। बीच का जो पार्ट था एनाटॉमी वाला, एनाटॉमी वाला जो चैप्टर था उसको इन्होंने हटा दिया, तो बिल्कुल भी आपको टच नहीं करना है। सेल वाला जो यूनिट है उसमें से इन्होंने कुछ नहीं हटाया, तीनों चैप्टर यानी कि cell, basic unit of life, biomolecules और जो सेल डिवीजन वाला पार्ट है वो एज इट इज है। फोर्थ जो यूनिट था सबसे टफेस्ट, ठीक है, प्लांट वाला जो सेक्शन था उसमें से इन्होंने पाँच चैप्टर इसमें थे तो इन्होंने तीन ही रख दिए, दो हटा दिए। यानी कि प्लांट में जो न्यूट्रिशन वाला पार्ट था, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, वो हटा दिया एक तो इन्होंने। और प्लांट में ट्रांसपोर्टेशन कैसा होता है, जाइलम फ्लोएम वाली जो बात बताई गई थी, एड्जॉर्प्शन एब्जॉर्प्शन वाली, वो चीज इन्होंने हटा दिया। तो इतना ज्यादा नहीं था कंसेप्चुअल, हटा दिया है। बाकी जो फोटोसिंथेसिस है, रेस्पिरेशन है प्लांट्स का, वो इंपॉर्टेंट है, वो एज इट इज बरकरार है। तो सोच समझ के हटाया। सीबीएसई में वैसे बड़े बड़े प्रोफेसर्स होते हैं तो बहुत सही इन्होंने फैसला लिया है। कुछ एक चीजें हाँ ठीक है थोड़ा अजीब लगती हैं कि वो चैप्टर शायद नहीं हटाने थे, जैसे मुझे ट्वेल्थ में इकोलॉजी में इकोसिस्टम नहीं हटाना चाहिए था, लेकिन आ, अभी फिलहाल सिचुएशन के अकॉर्डिंग इन्होंने ऐसा किया और सही है ये, ठीक है, क्योंकि अभी वैसे बहुत प्रॉब्लम चल रही है कोरोना की वजह से। अच्छा, इसके बाद अपन बात करें अगर चैप्टर नंबर यूनिट फाइव, जो 11th Biology में यूनिट फाइव है एनिमल फिजियोलॉजी, उसमें इन्होंने डाइजेशन वाला चैप्टर हटा दिया, जो मेरा फेवरेट था वो इन्होंने हटा दिया। खैर मैंने इसके वीडियो अपलोड कर रखे हैं, नीट के लिए तो इंपॉर्टेंट है, आगे फ्री टाइम में आप देख लेना, तो वो इन्होंने हटा दिया, तो वो आप मत पढ़ना, ठीक है। इसके अलावा जो सर्कुलेटरी सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, लोकोमोशन है या नर्वस सिस्टम है, वो एज इट इज है, तो वो एज इट इज आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये सिलेबस इस तरीके से आपका बदला है और इसमें कुछ भी घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि कुछ चैप्टर तो इन्होंने एज इट इज हटा दिए, फाइव चैप्टर ट्वेल्थ में से और फोर चैप्टर 11th में से, यानी कि nine chapter as it is हटा दिए थर्टी एट चैप्टर्स में से टोटल 11th 12th की अगर मैं बात करूं तो।
और जो चैप्टर रहे हैं उनमें से भी काफी रिड्यूस कर दिया है। तो अगर ओवरऑल मैं बात करूं तो 100 अगर पहले सिलेबस होता था तो अब आपका सिलेबस 60 टू 70 परसेंट के बीच रह गया है। तो आसान है, लेकिन नीट के लिए पूरा ही पढ़ना है, इसलिए जो भी पढ़े अच्छे से पढ़ते चले। एक और बात मुझे कहनी थी कि 11th के जो अभी तो मैं बाहर हूँ, आउट ऑफ दिल्ली हूँ, तो अभी मैं वीडियो नहीं दे पा रहा हूँ, लेकिन जब मैं दिल्ली रिटर्न करूंगा तो मैं जल्दी से वीडियो देने की कोशिश करूंगा 11th class के। और 11th class में एक बात मैं कहना चाहूंगा कि अब जो मैं वीडियो बनाऊंगा वो मैं इस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही बनाऊंगा, यानी कि जो सिलेबस इंक्लूडेड नहीं है वो मैं नहीं बनाऊंगा उनके वीडियोस। जो सिलेबस CBSE ने बताए हैं नए, जो चैप्टर्स इंक्लूड किए हैं उन उनके मैं वीडियोस बनाऊंगा और एग्जैक्टली वही टॉपिक बनाऊंगा जो CBSE ने बताया, मेंशन किया अपने ऑफिशियल साइट पे, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ है, तो अच्छे से पढ़ते चलिए और मस्त रहिए। एक और चीज़ मैं कहना चाहूंगा, बच्चे नोट्स के लिए परेशान होते हैं, वीडियोस आप देखते रहिए। नोट्स या तो आप खुद बना सकते हैं लिख के वीडियो देखते हुए, वो बहुत अच्छी बात है, उससे आपको याद भी होगा। या फिर आप कम्युनिटी सेक्शन जो होता है, आप कम्युनिटी सेक्शन नहीं मिलता कहीं बच्चों, कम्युनिटी सेक्शन कहाँ होता है, चैनल खोलेंगे आप, यूट्यूब चैनल Biology Booster, तो उसमें ऑप्शन मिलते हैं ऊपर, ठीक है, स्टोरीज और प्लेलिस्ट के बीच में एक ऑप्शन होता है कम्युनिटी, वहां पे मैं लिंक देता रहता हूँ, वहां से आप इजीली उसको फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यही मुझे कहना था कि कोई भी परेशानी वाली बात नहीं है, जितना पढ़े अच्छे से पढ़े। बाकी आपके लिए अच्छी खबर है कि कम हो गया है सिलेबस, ठीक है, तो इतना ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। Thank you so much, lots of love, take care.